दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि यहाँ पर अगर आपको जीएसटी डिपार्टमेंट से कोई नोटिस आया है, यहाँ पर आपसे डिमांड किया गया है, तो क्या जो डिमांड किया गया है उसे माफ़ कराया जा सकता है या फिर नहीं, आखिर इसका क्या प्रोसेस है। तो दोस्तों, इसे जानने के लिए आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जब भी कोई ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोग के लिए अपलोड करूँ तो फिर आप लोगों को उस वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, यहाँ पर अगर आपको जीएसटी डिपार्टमेंट से पहले कोई भी नोटिस आए तो यहाँ पर आपको चाहिए कि आप समय रहते उस नोटिस का रिप्लाई दें। अगर यहाँ पर आप संतोषजनक रिप्लाई देते हैं तो हो सकता है कि आपको कोई पैसा यहाँ पर कोई पेनाल्टी नहीं देना पड़े। कई लोग यहाँ पर करते यह हैं कि जब उन्हें जीएसटी डिपार्टमेंट से कोई भी नोटिस आता है तो वह उसे हल्के में लेते हैं, वह रिप्लाई नहीं देते हैं और यहाँ पर एक तरफा कार्रवाई उनके ऊपर हो जाता है। यहाँ पर तो आपको अपना बात रखने का मौका मिलता है, लेकिन आप उस मौका को गंवा देते हैं। यहाँ पर जो नोटिस का रिप्लाई देने का टाइम होता है आप उसे मिस कर जाते हैं। फिर यहाँ पर आपको टैक्स तो देना ही देना होता है और साथ ही साथ उस पर पेनाल्टी भी लगा दी जाती है। यहाँ पर अगर आपको कोई नोटिस आता है तो डिपार्टमेंट को कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ लगा होगा तो ही आपको नोटिस किया होगा। तो यहाँ पर अगर आप सही हैं, आप ईमानदारी से टैक्स पे करते हैं, आप पूरा बुक्स ऑफ अकाउंट्स को मेंटेन करते हैं, यहाँ पर जितना आईटीसी आपका बना था आपने उतना ही आईटीसी क्लेम किया, आपने कोई फ्रॉड तरीके से या फिर एक्सेस आईटीसी नहीं लिया। अगर सारा चीज़ ओके है फिर भी अगर नोटिस आता है तो आप यहाँ पर अगर संतोषजनक रिप्लाई देते हैं तो यहाँ पर मामला ख़त्म हो जाता है। लेकिन अगर आपने कहीं ना कहीं गलती किया है तो यहाँ पर जब आपको नोटिस आता है तो उसमें टैक्स का अमाउंट लिखा रहता है, तो आपको वह तो देना ही देना होगा और साथ ही साथ उस पर पेनाल्टी भी डिपार्टमेंट लगा देता है। तो यहाँ पर जो टैक्स आपका बन रहा है आप तो उसे देंगे ही देंगे, आप उसे पीछा नहीं छुड़ा सकते हैं। आप किसी जीएसटी के एडवोकेट के पास जाते हैं, फिर आपका एडवोकेट अपील में जाता है तो हो सकता है कि जो पेनाल्टी लगा है उसे माफ़ करा दिया जाए, लेकिन जो टैक्स बना है उसको तो आपको पे करना ही करना होगा। तो मेरा ओवरऑल कहने का मतलब यही है कि आपको सबसे पहले पूरा बुक्स ऑफ अकाउंट्स को मेंटेन करना है, उसमें यहाँ पर लेपापोती नहीं करना है, आपको आईटीसी सही तरीके से लेना है और आप जो भी कस्टमर से टैक्स लेते हैं आपको गवर्नमेंट को ईमानदारी पूर्वक दे देना है। और अगर फिर भी कोई नोटिस आ जाता है तो आपको उस नोटिस को हल्के में नहीं लेना है, आपको उस नोटिस को इग्नोर नहीं करना है। अगर आपको समझ नहीं आए तो आपके जो भी सीए यानी चार्टेड अकाउंटेंट हैं, आपके जीएसटी के एडवोकेट हैं, उनसे बात करना है और उस नोटिस को प्रॉपर रिप्लाई दिलवाना है, ताकि आप कल को आगे के कार्रवाई से, प्रोसीडिंग से बच जाए।
तो दोस्तों अगर कोई भी नोटिस आता है तो आपको रिप्लाई उसे दिलवाना है और आपका जो भी सेल होता है, परचेज होता है, पूरा बुक्स ऑफ अकाउंट्स को आपको मेंटेन करके रखना है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, मन में कोई भी सवाल है तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर यूज़र नेम है pritesh1584। आप हमें वहाँ फॉलो करें, मैसेज करें और अगर फ़ोन से बात करना है तो फिर इंस्टाग्राम पर ही मैसेज करके अपॉइंटमेंट बुक कर लें। तो दोस्तों हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।